जी हाँ जी हाँ दोस्तों, श्रीलंका की टीम को तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में बुरी तरीके से हराकर तीन जीरो से सीरीज अपने नाम करने के बाद अब श्रीलंका की टीम को पहले वनडे मुकाबले में बुरी तरह से कुचलने के लिए भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने अपने फाइनल playing 11 का ऐलान कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, टी ट्वेंटी सीरीज के बाद अब हमारी भारतीय टीम श्रीलंका की टीम के साथ तीन मैचों की वनडे सीरीज भी खेलने वाली है। इसलिए दोस्तों, पहले वनडे मुकाबले में श्रीलंका की टीम को बुरी तरह से हराने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने फाइनल playing 11 घोषित कर दी है और कप्तान रोहित शर्मा ने अपने playing 11 में ऐसे ऐसे खतरनाक खिलाड़ियों को खेलने का मौका दिया है, जिसके अब भारतीय टीम की playing 11 में शामिल हो जाने के बाद भारतीय टीम के playing 11 श्रीलंका के टीम के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले में काफी ज्यादा मजबूत हो गई है, जिसे देखने के बाद श्रीलंका के टीम के कप्तान चरित्र असलंका मुकाबला शुरू होने से पहले ही हार मान चुकी है। जी हां दोस्तों, कप्तान रोहित शर्मा ने अपने playing 11 में जिन जिन ग्यारह खतरनाक खिलाड़ी को शामिल किया है, वह सभी खिलाड़ी श्रीलंका के टीम को पहले वनडे मुकाबले में भी बुरी तरह के से कुचल कर रख देंगे। तो आखिर दोस्तों, श्रीलंका के टीम को तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में बुरी तरीके से हराकर तीन जीरो से टी ट्वेंटी सीरीज अपने नाम करने के बाद अब श्रीलंका की टीम को पहले वनडे मुकाबले में भी बुरी तरह से हराने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने अपने प्लेइंग ग्यारह में किन किन ग्यारह खतरनाक खिलाड़ी को शामिल किया है, बताएंगे पूरी खबर। साथ ही दोस्तों, इस वीडियो में यह भी बताने वाले हैं कि भारत और श्रीलंका के टीम के बीच पहला वनडे मुकाबला कब, कहां और कितने बजे से खेला जाएगा। और श्रीलंका के टीम के बीच टोटल एक सौ अड़सठ वनडे मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें से श्रीलंका की टीम ने मात्र सत्तावन वनडे मुकाबले में जीत हासिल कर पाई है। तो वही हमारी भारतीय टीम ने निन्यानवे मुकाबले में शानदार जीत हासिल करी है, जबकि दोस्तों ग्यारह मुकाबला का कोई भी नतीजा नहीं निकला है। ऐसे में दोस्तों यहां पर तो हमारी भारतीय टीम श्रीलंका के खिलाफ भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों श्रीलंका की टीम को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना होगा, क्योंकि दोस्तों श्रीलंका की टीम वनडे फॉर्मेट में काफी कमाल का प्रदर्शन करने के लिए जानी जाती है। खासकर श्रीलंका की टीम अपने होम ग्राउंड पर वनडे फॉर्मेट में काफी लाजवाब प्रदर्शन करती है। इसलिए दोस्तों श्रीलंका के टीम को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना होगा। वही दोस्तों अब बात करें कि जब भारत और श्रीलंका के टीम के बीच पहला वनडे मुकाबला खेला जाएगा तो उससे पहले वनडे मुकाबले को आप भारत में भारतीय समय अनुसार कहां पर और कितने बजे से लाइव सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि भारत और श्रीलंका के टीम के बीच पहले वनडे मुकाबले को आप भारत में भारतीय समय अनुसार दोपहर के ढाई बजे से सोनी लिव पर लाइव देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों आइए अब जानते हैं कि भारतीय टीम के कप्तान और रोहित शर्मा ने श्रीलंका की टीम को पहले वनडे मुकाबले में बुरी तरह से हराने के लिए अपने प्लेइंग इलेवन में किन किन ग्यारह खतरनाक और घातक खिलाड़ियों को शामिल किया है। तो दोस्तों, सबसे पहले ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो दोस्तों, ओपनिंग जोड़ी में खुद कप्तान रोहित शर्मा और शुभमन गिल बल्लेबाजी करने के लिए आने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों ये दोनों ही बल्लेबाज वनडे फॉर्मेट में काफी खतरनाक बल्लेबाजी करते हैं। खासकर दोस्तों, रोहित शर्मा भारतीय टीम की तरफ से तीनों फॉर्मेट में ओपनिंग बैटल में बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं और तीनों फॉर्मेट में ओपनिंग बैटल में बल्लेबाजी करते हुए रोहित शर्मा अपने बल्ले से काफी लाजवाब प्रदर्शन करते हैं। आपको बता दें कि और रोहित शर्मा ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टोटल दो सौ बासठ वनडे मुकाबला खेल चुके हैं और उन दो सौ बासठ वनडे मुकाबले की दो सौ चौवन पारियों में बल्लेबाजी करते हुए तीन दोहरे शतक, इकतीस शतक, पचपन अर्धशतक की मदद से दस हजार सात सौ नौ रन भी बना चुके हैं। और आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि रोहित शर्मा वनडे फॉर्मेट के कितने खतरनाक बल्लेबाज माने जाते हैं। और तो और रोहित शर्मा का प्रदर्शन श्रीलंका के टीम के खिलाफ वनडे फॉर्मेट में काफी लाजवाब रहता है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि रोहित शर्मा ने श्रीलंका के टीम के खिलाफ वनडे फॉर्मेट में एक नहीं बल्कि दो दो दोहरे शतक भी लगा चुके हैं। ऐसे में दोस्तों, रोहित शर्मा श्रीलंका के खिलाफ एक बार फिर से अपने बल्ले से दोहरा शतक भी लगाते हुए नजर आने वाले हैं। जबकि दोस्तों, शुभमन गिल भी ओपनिंग बैटल में काफी खतरनाक बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं। खासकर दोस्तों, जब शुभमन गिल क्रीज पर टीक जाते हैं तो फिर शुभमन गिल भी और रोहित शर्मा की तरह ही लंबी और विस्फोटक पारी खेलकर वापस लौटते हैं। आपको बता दें कि शुभमन गिल अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टोटल चवालीस वनडे मुकाबला खेल चुके हैं और उन चवालीस वनडे मुकाबले की चवालीस पारियों में ओपनिंग बैटल में बल्लेबाजी करते हुए एक दोहरे छह शतक और तेरह अर्धशतक की मदद से दो हजार दो सौ इकहत्तर रन भी बना चुके हैं। ऐसे दोस्तों, रोहित शर्मा और शुभमन गिल चाहेंगे कि श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले में अपने बल्ले से भारतीय टीम को शानदार शुरुआत दिलाए। जबकि दोस्तों, इनके बाद तीसरे नंबर की बात करें तो दोस्तों, तीसरे नंबर पर कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम के सबसे दिग्गज और खतरनाक बल्लेबाज विराट कोहली को अपने प्लेइंग इलेवन में शामिल किया है। जी हां दोस्तों, भले ही विराट कोहली का प्रदर्शन हाल ही में खत्म हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में उतना कुछ खास नहीं रहा था, लेकिन दोस्तों विराट कोहली वनडे फॉर्मेट के सबसे खतरनाक बल्लेबाज में से एक माने जाते हैं। खासकर दोस्तों, विराट कोहली भारतीय टीम की तरफ से तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए अपने बल्ले से कई मुकाबले में भारतीय टीम को अकेले अपने दम पर जीते भी दिला चुके हैं। आपको बता दें कि विराट कोहली ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टोटल दो सौ वनडे मुकाबला खेल चुके हैं और उन दो सौ बानवे वनडे मुकाबले की 280 पारियों में बल्लेबाजी करते हुए 50 शतक और बहत्तर अर्धशतक की मदद से 13,848 रन भी बना चुके हैं, जबकि विराट कोहली का प्रदर्शन भी श्रीलंका के टीम के खिलाफ काफी लाजवाब रहता है। आपको बता दें कि विराट कोहली ने श्रीलंका के खिलाफ टोटल तिरपन वनडे मुकाबला खेल चुके हैं और उन तिरपन वनडे मुकाबले की इक्यावन पारी में बल्लेबाजी करते हुए 10 शतक और 12 अर्धशतक की मदद से दो हज़ार पाँच सौ चौरानवे रन भी बना चुके हैं। ऐसे में दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि विराट कोहली का प्रदर्शन श्रीलंका के टीम के खिलाफ कितना खतरनाक रहता है और एक बार फिर से श्रीलंका के टीम के खिलाफ शानदार प्रदर्शन करने के लिए विराट कोहली पूरी तरीके से तैयार हो चुके हैं। जबकि दोस्तों, इनके बाद चौथे नंबर की बात करें तो दोस्तों, चौथे नंबर पर कप्तान रोहित शर्मा ने श्रेयस अय्यर को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है। आपको बता दें कि श्रेयस अय्यर भी भारतीय टीम के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज में से एक है। खासकर दोस्तों, श्रेयस अय्यर भारतीय टीम की तरफ से मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए अपने बल्ले से काफी कमाल का प्रदर्शन करते हैं, जो कि आप सभी ने वनडे वर्ल्ड कप 2023 में देख चुके थे, जहां पर श्रेयस अय्यर ने भारतीय टीम की तरफ से मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए अपने बल्ले से 500 से भी ज्यादा रन बनाए थे। आपको बता दें कि श्रेयस अय्यर ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से वनडे फॉर्मेट में टोटल उनसठ वनडे मुकाबला खेल चुके हैं और उन उनसठ वनडे मुकाबले की चौवन पारियों में बल्लेबाजी करते हुए पांच शतक और 18 अर्धशतक की मदद से 2380 रन भी बना चुके हैं। इसलिए दोस्तों, कप्तान रोहित शर्मा ने चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है। जबकि दोस्तों, इनके बाद पांचवें नंबर की बात करें तो दोस्तों, पांचवें में नंबर पर कप्तान रोहित शर्मा ने विकेटकीपर बल्लेबाज के तौर पर लोकेश राहुल को अपने प्लेइंग ग्यारह में शामिल किया है। हालांकि दोस्तों, ऋषभ पंत को भी विकेटकीपर बल्लेबाज के तौर पर भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया गया है, लेकिन दोस्तों, कप्तान रोहित शर्मा ने विकेटकीपर बल्लेबाज के तौर पर लोकेश राहुल को ही अपने प्लेइंग 11 में खेलने का मौका दिया है, क्योंकि दोस्तों, लोकेश राहुल भारतीय टीम की तरफ से वनडे फॉर्मेट में मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए अपने बल्ले से काफी खतरनाक प्रदर्शन करते हैं और हाल ही में खत्म हुए वनडे वर्ल्ड कप 2023 में लोकेश राहुल ने भारतीय टीम की तरफ से मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए अपने बल्ले से भारतीय टीम को कई मुकाबले में जीत भी दिलाए थे। आपको बता दें कि लोकेश राहुल ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टोटल 75 वनडे मुकाबला खेल चुके हैं और उन 75 वनडे मुकाबले के 70 पारियों में बल्लेबाजी करते हुए सात शतक और 18 अर्धशतक की मदद से 2800 रन भी बना चुके हैं। जबकि दोस्तों, लोकेश राहुल का भी प्रदर्शन श्रीलंका के टीम के खिलाफ काफी ज्यादा खतरनाक रहता है। वहीं दोस्तों, इनके बाद छठे नंबर की बात करें तो दोस्तों, छठे नंबर पर कप्तान और रोहित शर्मा ने शिवम दुबे को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है, क्योंकि दोस्तों हार्दिक पांड्या को वनडे फॉर्मेट से आराम दे दिया गया है। इसीलिए दोस्तों कप्तान और रोहित शर्मा ने शिवम देव को छठे नंबर पर बल्लेबाजी करने का मौका दिया है। हालांकि दोस्तों अभी तक शिवम दुबे भारतीय टीम की तरफ से वनडे फॉर्मेट में उतना ज्यादा मुकाबला नहीं खेले हैं, लेकिन अभी तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट में शिवम दुबे का प्रदर्शन काफी लाजवाब रहा है। ऐसे में दोस्तों देखने वाली बात यह होगी कि शिवम दुबे का प्रदर्शन वनडे फॉर्मेट में कैसा रहता है। जबकि दोस्तों इनके बाद सातवें में नंबर की बात करें तो दोस्तों सातवें में नंबर पर कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की सबसे बेहतरीन और खतरनाक ऑलराउंडर अक्षर पटेल को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है। जी हां दोस्तों, अक्षर पटेल ने पहले तो श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अपने बल्ले और गेंद दोनों से काफी कमाल का प्रदर्शन किए थे और वनडे फॉर्मेट में भी अपने बल्ले और गेंद दोनों से काफी कमाल का प्रदर्शन करने के लिए अक्षर पटेल पूरी तरह कैसे तैयार हो चुके हैं। आपको बता दें कि अक्षर पटेल ने अभी तक वनडे फॉर्मेट में भारतीय टीम की तरफ से टोटल सत्तावन वनडे मुकाबला खेल चुके हैं और उन सत्तावन वनडे मुकाबले के 36 पारी में बल्लेबाजी करते हुए दो अर्धशतक की मदद से 480 रन भी बना चुके हैं, जबकि सत्तावन मुकाबले की बावन पारियों में गेंदबाजी करते हुए 60 विकेट भी अपने नाम कर चुके हैं। ऐसे में दोस्तों आप समझ सकते कि अक्षर पटेल भारतीय टीम के कितने बेहतरीन ऑलराउंडर में से एक है। इसीलिए दोस्तों कप्तान रोहित शर्मा ने अक्षर पटेल को सातवें में नंबर बल्लेबाजी करने का मौका दिया है। जबकि दोस्तों इनके बाद आठवें नंबर की बात करें तो दोस्तों रोहित शर्मा ने आठवें नंबर पर कुलदीप यादव को स्पिन गेंदबाज के तौर पर अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है। आपको बता दें कि कुलदीप यादव पिछले दो तीन सालों से भारतीय टीम की सबसे बेहतरीन गेंदबाज में से एक उभर कर आए हैं, क्योंकि दोस्तों कुलदीप यादव भारतीय टीम की तरफ से तीनों फॉर्मेट में खेलते हैं और तीनों फॉर्मेट में उनका प्रदर्शन काफी लाजवाब रहता है, जो कि आप सभी ने हाल ही में खत्म हुए वनडे वर्ल्ड कप 2023 और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में देखा ही चुके थे, जहां पर भारतीय टीम को चैंपियन बनाने में कुलदीप यादव का भी सबसे बड़ा योगदान रहा था। आपको बता दें कि कुलदीप यादव ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टोटल 103 मुकाबला खेल चुके हैं और उन 103 वनडे मुकाबले की 100 पारियों में गेंदबाजी करते हुए एक अड़सठ विकेट भी अपने नाम कर चुके हैं। जबकि दोस्तों इनके बाद नौवें, दसवें और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो दोस्तों नौवें नंबर पर कप्तान रोहित शर्मा ने मोहम्मद सिराज को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है, जबकि दसवें और ग्यारहवें में नंबर पर यानी कि दूसरे और तीसरे तेज गेंदबाज के तौर पर कप्तान रोहित शर्मा ने हर्षदीप सिंह और हर्षित राणा को अपने playing 11 में शामिल किया है। जी हां दोस्तों, हर्षित राणा श्रीलंका के टीम के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ से डेब्यू करते हुए नजर आने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों हर्षित राणा भी एक बेहतरीन और खतरनाक गेंदबाज में से एक है। इसलिए दोस्तों कप्तान रोहित शर्मा ने श्रीलंका के टीम के खिलाफ हर्षित राणा को भी अपने playing 11 में शामिल किया है। तो दोस्तों यह थी भारतीय टीम के फाइनल और घातक playing 11।